ये जो क्लासेस हम लोग मुख्य तौर पर ये जो क्लास हम ले रहे हैं, ये भाई लोगों के लिए ये, ये विषय जो मुझे मालूम है, ये जो विषय ले रहे हैं ये बहुत दुनिया भर में बहन लोगों का सेवकाई के बारे में, कलीसिया में बहन लोगों के भाग के बारे में सब कुछ बहुत कुछ शुरू से लेकर अभी तक बहुत वाद विवाद का एक सब्जेक्ट रहा है। और बहुत कोशिशें भी हुआ है कि कैसे न कैसे ये वचन के द्वारा भाई लोगों को बताए बता दिया जाए कि ये ठीक नहीं है, वो सही है, परमेश्वर के आत्मा ऐसे बोलते हैं वैसे बोलते हैं। हम बहुत कुछ बहुत कोशिश होते हैं, लेकिन ये जो क्लासेस हम लोग इधर रिकॉर्डिंग कर रहा है, ये खास करके ये जो क्लास है ये भाई लोगों के लिए, भाई लोगों को क्रिटिसाइज़ करने के लिए नहीं है, उन लोगों को नीचा करने के लिए नहीं है। ये क्लास इसलिए है कि बहन लोग अपना जिम्मेदारी को समझ समझ ले और परमेश्वर ने जिस मतलब से, जिस योजना से उनको बनाया है उस योजना को उन लोग पहचान सके। और प्रभु का प्रेम अगर एक व्यक्ति पहचानेंगे तो वो व्यक्ति का जीवन बदल जाएगा। इसलिए ये जो क्लासेस है, प्रार्थना करते हैं कि प्रभु खास करके जो कलीसिया का एक मुख्य भाग है, जो बहन लोग है, बहन लोग का आंखों को प्रभु खोल दे। आइए हम वचन का मनन के लिए एक आयत पढ़े, एफएसी एक का अठारह पढ़े। एफएसी पहला अध्याय उसका अठारह पढ़े।
और तुम्हारे मन की आंखें ज्योतिर्मय हो कि तुम जान लो कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है और पवित्र लोगों में उसकी मिरास की महिमा का धन कैसा है।
ये जो आयत हमने पढ़ा है, ये प्रेरित पौलुस प्रभु की आत्मा उनके द्वारा लिख रहा है, ये अन्य जातियों के लिए नहीं लिख रहा है। ये जो आयतें किसके लिख रहे हैं, विश्वासी जो है उनके लिए लिख रहा है। और मैं विश्वास करती हूँ कि ये जो आयत खास करके बहन लोगों के लिए, कलीसिया के एक मुख्य भाग है, ये बहन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अब बेशक हम बोलते हैं हम विश्वासी हैं, हम बोलते हैं हम परमेश्वर का संतान है, हमें उद्धार मिल गया, सब कुछ हम बोलते हैं, तो भी हम दुनिया भर देखेंगे तो मैं भी एक समय में समय था कि मेरी भी आंखें नहीं खुली थी। इधर लिखा है उसका सत्रह से पढ़िएगा, उस आयत में क्या लिखा हुआ है सत्रह से,
कि हमारे प्रभु यीशु मसीह का परमेश्वर, जो महिमा का पिता है, तुम्हें अपनी पहचान में
यीशु मसीह का परमेश्वर महिमा का पिता है, तुम्हें अपनी पहचान में, अच्छी तरह ध्यान कर, इधर लिखा है कि परमेश्वर अपनी पहचान में
ज्ञान और प्रकाश की आत्मा दे।
ज्ञान और प्रकाश की आत्मा दे। बहुत बार हम अपने बुद्धि से परमेश्वर को पहचानने के लिए कोशिश करते करते हम उसमें असफल हो जाते हैं।
हम सोचते हैं हम अपने सीमित बुद्धि से बहुत कुछ बातें सोचने का हम निराश भी हो जाते हैं। खास करके बहन लोग को देखे ज़्यादातर लोग निराशा में, ठीक है, कैसे ना कैसा धक्का दुक्का गाड़ी होकर आगे चलते हैं, लेकिन इधर देखते हैं कि परमेश्वर अपना पहचान में हमें क्या दे, अपना ज्ञान और प्रकाश की आत्मा दे।
आत्मा दे।
और आगे लिखे, जब प्रकाश की आत्मा देने से आगे क्या होगा हमारे जीवन में,
और तुम्हारे मन की आंखें
और तुम्हारी मन की आंखें ज्योतिर्मय हो।
ज्योतिर्मय हो,
परमेश्वर हम क्रूस पर तो आ, क्रूस के पास आ गया, हमें पाप से छुटकारा मिला, लेकिन दुख की बात है कि बहुत बार हम अपने आप को देखेंगे तो हमारा आंख क्या नहीं हुआ है, खुली नहीं है, अभी भी हमारा आंख बंद है। जो चीज़ों को हम देखना चाहिए, जो चीज़ परमेश्वर ने हम हमें खोल कर दिया है, उसको समझने के लिए अभी तक हमारा आंखें क्या नहीं हुआ है, खुली नहीं है। और आगे क्या लिखा है, खोलना जरूरी क्यों है, आगे क्या लिखा है,
कि तुम जान लो कि उसकी कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है,
जान लो उसकी बुलाहट की आशा के परमेश्वर ने हमें किसके लिए बुलाया है। आगे,
और पवित्र लोगों में उसकी मिरास की महिमा का धन कैसा है।
पवित्र लोगों में उसके मिरास की धन की आशा, महिमा की आशा क्या है। हम बहुत बार हम अपने आप को देखते वक्त भी, मैं भी एक समय में थी कि जब बचपन से ही मैं एक लड़की होने के कारण बचपन से ही मेरा मन में एक ऐसी एक चिंता होती थी कि मैं उधर खासकर केरला में भी होते वक्त जब मजदूरी करते, हमारे घर में जो मजदूर लोग आते वक्त भी मैं देखी देखी थी उधर बहन लोग भाई लोग एक जैसे काम करेंगे, लेकिन मजदूरी देते वक्त भाई लोगों को तो ज़्यादा मिल जाते हैं, बहन लोग को उसका कम पैसा मिल जाते हैं। तब बचपन से मेरा मन में एक बहुत ये चिंता आती थी कि पता नहीं ये बहन लोग को ऐसे नीचे क्यों देखते हैं। उसके बाद विश्वास में आ गया। विश्वास में आने के बावजूद बाद भी मेरा आंखें नहीं खुली। बेशक बोलने के लिए मैं प्रभु की संतान थी, लेकिन अभी भी मेरा वो पुराना वही सोच विचार चलते रहते थे। मैं देखते वक्त बहन लोगों में बाइबल पढ़ते वक्त भी, प्रचार में भी, बहुत प्रचारों में भी हम यही सुनते हैं कि हवा के द्वारा क्या आ गया है, पाप आ गया, उसके बाद बहन लोगों को ऐसा है वैसा है, बहुत कुछ है ना। ऐसे कोई भी एक प्रचार ऐसा नहीं होगा जिसमें बहन लोगों को एक बार भी ठोका नहीं जाते। तब मैं मन ही मन में सोचती क्या परमेश्वर सचमुच में आप बहन लोगों से इतना नफरत करते हैं? क्योंकि वचन में से कुछ आयतें भी आपको मालूम है, आज दुनिया भर में कुछ आयतें लेकर के आ जाते हैं बहन लोगों के ऊपर कुछ पाबंदियाँ लगाए जाते हैं, वो सब आयतें पढ़ते वक्त मेरा मन में भी ये चिंता आती थी कि क्या परमेश्वर आपने अगर बहन लोगों से इतना नफरत करते, अगर आप बहन लोगों को इतना अगर नीच करके अगर रखा है तो प्रभु आपने मुझे एक बहन करके क्यों जन्म होने दिया। मैं परमेश्वर से बहुत पूछती थी, बहुत परमेश्वर के साथ मेरा वाद विवाद भी होते थे, क्योंकि दुनिया में अगर किसी के साथ अगर हम लोग करेंगे तो वो तो बोलेंगे पता नहीं है लड़की का क्या दिमाग है, चुप हो जाओ बोलकर हमें क्या कर सकते हैं सब लोग।
बंद, मुंह बंद कर सकते। लेकिन परमेश्वर का चरण उपस्थिति ऐसा है कि हम अपने दिल की बात को क्या कर सकता है, खुलकर बता सकते। ऐसे परमेश्वर के चरणों में बैठ के मैं बहुत परमेश्वर से पूछते देखिए परमेश्वर क्या आप सचमुच में बहन लोग से नफरत करते हैं? लेकिन उस समय परमेश्वर धीरे धीरे अपना वचन के द्वारा मेरा आंखों के आंखों को खोलने लग गया। परमेश्वर को उस प्रेम को प्रभु ने धीरे धीरे मुझे जब समझाने लग गया तो मुझे अपने आप में शर्मिंदगी लगने लग गया कि प्रभु मैंने आपको कितना, जैसे हव्वा ने परमेश्वर को क्या नहीं किया है, ट्रस्ट नहीं किया या परमेश्वर को ऊपर भरोसा नहीं किया, मैं भी अपना अज्ञानता में परमेश्वर को ऊपर भरोसा नहीं किया, परमेश्वर का बातों पर भरोसा नहीं किया। इसके कारण मैं बहुत बार क्या करती थी, बुड़बुड़ाती थी, मैं अपने आप में भी दुखी हो जाती थी और मेरा जीवन का प्रति नज़रिया भी वैसे आ, कैसे न कैसे ये पृथ्वी में ठीक है, ये जीवन को भी वही वो नज़रिया दी। लेकिन प्रभु ने जब मुझे दिलेरी दिया, मेरे आंखों को खोल दिया, अभी मैं विश्वास करती कि समय आ गया कि ये जो बातें प्रभु ने मुझे सिखाए, जो दिलेरी दिया प्रभु का सेवकाई में आगे बढ़ने में अभी तक मुझे तो हिम्मत दिया, वो बातें अगर लोगों के साथ अगर बांट दे तो मेरे जैसे जो लोग जो अपना ही कोकून में रहते, कोकून मालूम है ना आपको, मालूम है ये जो तितली होते हैं, तितली का अपना ये क्या रहता है, है ना, वो एक छोटी सी घोंसला जैसे एक छोटी सी चीज़ रहता है, वो कवर के अंदर रहेंगे है ना, फिर वो बाहर का रोशनी से क्या रहते हैं, अलग रहते हैं। लेकिन सचमुच में अगर उस समय में रहते भी अगर परमेश्वर को उपस्थिति को, परमेश्वर का प्लान को जानेंगे तो आप उसके अंदर से एक अच्छा सुंदर तितली बनकर बाहर आ सकते हैं। इसलिए मैं विश्वास करती हूँ कि ये जो शैतान ने जो हमें घेरने के लिए जो कोकून बना के रखा है, अगर परमेश्वर की आत्मा अगर हमें हमारा आंखों को खोल देंगे तो हम एक अच्छा तितली बनकर, सुंदर तितली बनकर इस दुनिया में परमेश्वर का ज्योति को फैला सकते हैं। इसलिए प्रार्थना करती हूँ कि इधर बैठे हुए लोग भी और जो लोग ये सीडी सुनते, ये जो वीडियो सुनते हैं, आप लोग सबको प्रभु ये सच्चाई को जानने के लिए प्रभु आप लोगों को सहायता करे। हाँ, बहुत बार हमारा बहन लोग का एक चिंता क्या है, कैसे न कैसे मुझे क्या करना है, अपना ज़िंदगी ये पृथ्वी में बिताना। हम सोचते हैं, हम साधारण तौर पर एक बहन को देखें तो वो क्या सोचते हैं, ठीक है कैसे न कैसे, ठीक है मेरा तो जन्म तो हो गया, घर में भी देखो भाई लोगों को ज़्यादा, लड़के लोगों को ज़्यादा स्थान, अपना भाई है तो भाइयों को ज़्यादा स्थान मिल जाते। उसके बाद शादी के बाद भी देखेंगे, समाज में देखेंगे तो बहन लोग को हमेशा कैसे रखा हुआ है, नीच तौर पर रखा हुआ है। इसलिए साधारण तौर पर लोगों का चिंता रहता है, ठीक है मेरा काम है घर के अंदर चार दीवारों के अंदर रहना है और बच्चों को पैदा करना है, बच्चों को देखभाल करना है, पति का सेवा करना है, बस उसके बाद मर मिट के संसार से जाना, कैसे न कैसे ज़िंदगी निकालना है। हाँ, फिर बाकी आपको मालूम है अलग धर्म में अलग अलग सिखाई, अलग अलग तरीके से सिखाते हैं कि अगर आप अच्छा काम करेंगे तो अगला जन्म में आप क्या बन जाएंगे, भाई बन जाएंगे और आपको क्या हो जाएगी, मुक्ति भी हो जाएगी। लेकिन एक व्यक्ति जब यीशु के पास आता है, अच्छी तरह ध्यान रखना है, सृष्टिकर्ता परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के पास आने से ही एक व्यक्ति को सचमुच में आज़ादी मिलती है, जीवन का वो लक्ष्य प्राप्त होता है। आपको मालूम है यीशु मसीह ने खुद बोला कि तुम सच्चाई को समझोगे और जानोगे और सच्चाई तुम्हें क्या करेंगे, स्वतंत्र आज़ाद करेंगे ना, स्वतंत्र करेंगे। हमें अगर आज़ादी चाहिए तो, क्योंकि शैतान हमें बहुत तेरे बातों से हमें घेर के रखा हुआ है, अलग अलग चिंताओं से, अलग अलग बोझ से, खास करके दुनिया भर बहन लोगों को देखें तो परिवार का बोझ से और अलग अलग तरीके से उनको ऐसे समाज का जो नियम से सबसे उनको बांध कर रखते वक्त इन बातों से सबसे आज़ाद होना है तो वो व्यक्ति किसको जानना जो बहुत ज़रूरी है, सच्चाई को जानना बहुत ज़रूरी है। हम भाई लोगों को सुधारने के लिए कोशिश ना करें। बहुत बार हमारा गलती क्या हो जाता है, हम भाई लोगों को ये ना करो, ये अब वचन में ऐसे लिखा है वैसे लिखा है, हम कन्विंस करने के लिए कोशिश करते हैं। उनको बोलते हैं कि ये आप समझ लो। भाई लोगों को समझाने का काम हमारा नहीं है, वो पवित्र आत्मा है, पवित्र आत्मा उनको करने दो। हमारा काम क्या है, मेरा आंग क्या होना है, खुलना है, ताकि मैं किसको जानूं, परमेश्वर को, योजना को मेरे जीवन में जो है उस योजना को मैं क्या करना है, समझना है। और हम देखते हैं कि बहुत बार बहन लोगों का जो जीवन में ये जो लक्ष्य ना होने के कारण, आपको मालूम है प्रेरित पौलुस ने क्या बोले, मैंने अच्छा दौड़ दौड़ चुके है ना, है ना। अब पौलुस बताते वक्त वो जो अपने जीवन का आखिरी में बता रहा है, मैंने अपना दौड़ को क्या कर लिया है, पूरा कर लिया। मतलब पौलुस के सामने एक लक्ष्य था, उनको मालूम है कि परमेश्वर उनका जीवन में रखा हुआ लक्ष्य क्या है। उस लक्ष्य को पहचानने के कारण एक समय में परमेश्वर के लक्ष्य से अलग दूर थे, वो कलीसिया को सताने वाले थे, लेकिन जब उन्होंने परमेश्वर को उस लक्ष्य को अपने जीवन के प्रति परमेश्वर का जो लक्ष्य को उन्होंने समझ लिया है, उस लक्ष्य की ओर वो दौड़ते वक्त आखिरी में उनके अंदर एक क्या आ गया, सेटिस्फाइड, तृप्ति आ गया कि हाँ मैंने क्या कर दिया, अच्छा दौड़ दौड़ लिया। वैसे हम अपने जीवन में भी देखना है कि हम अपना जीवन का वो लक्ष्य परमेश्वर ने मेरे लिए रखा हुआ उस लक्ष्य को अगर मैं समझ पाएंगे तो हमारा जिंदगी का दौड़ का भी क्या हो जाएगा, दिशा भी बदलेगा नहीं बदलेगा। अभी हो सकता है हम बोलने के लिए तो विश्वासी है, हम प्रार्थना भी करते हैं, बाइबल भी पढ़ते, सब कुछ करते हैं, लेकिन अभी तक हमारे जीवन का लक्ष्य को हमने क्या नहीं किया है, समझा ही नहीं। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, कभी उधर भागते हैं, कभी इधर भागते हैं, कभी थके हुए हम किधर भी बैठ जाते हैं, थोड़ा चलते फिर बैठ जाते, खड़े हो जाते, फिर क्या भी हो जाते हैं, बैठ भी जाते। बैठने के बाद फिर थकावट आ जाएंगे, हम क्या भी हो जाते, सो भी जाते। हम लक्ष्य से कितने पीछे रह जाते। हमको मालूम प्रभु के आगमन बहुत नज़दीक है और दुनिया भर का बातें बताती है कि परमेश्वर का आगमन, प्रभु यीशु मसीह का आगमन बहुत नज़दीक है, कलीसिया को जाने का समय आ गया। मुझे और आपको तैयार होने के लिए परमेश्वर का हमारे जीवन में रखा वो लक्ष्य तक प्राप्त होने के लिए हमारे जीवन सामने क्या नहीं जा रहा, समय नहीं है। जो समय जा चुके हैं हमको डबल दौड़ना है, तभी जाकर हम लक्ष्य को क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए ये क्लासेस के द्वारा परमेश्वर हमें उसके लिए क्या करे, सहायता करे। हमको मालूम है कि ये परमेश्वर का वचन अगर हम सही तरीके से हम सीखेंगे तो वो वचन हमें क्या देगा, वो दिलेरी और ताकत हमें दे। वचन ही एक जो चीज़ है जो हमें क्या दे सकता है, दिलेरी और ताकत दे सकता है। बाकी मनुष्य के कितनी भी बातें, आप ये करो वो करो, बस लोग हमें, कुछ लोग हमें हौसला दे देंगे, कुछ लोग हमें दबा देंगे, कुछ लोग हमें निराश करेंगे, लेकिन ये जो परमेश्वर का वचन, अगर सचमुच में ये वचन मेरे लिए है करके अगर आप विश्वास करेंगे तो इस वचन को आप अपने लिए लेंगे तो इस वचन आपको क्या देगा, दिलेरी और ताकत और बल भी दे देंगे। अभी हम लोग देखते हैं कि ये जो हम इन दिनों का क्लास के क्लास के जो समय में हम लोग सृष्टि से लेकर उत्पत्ति से लेकर हम लोग आगे आएंगे, प्रभु का योजना क्या, थोड़ा सा टाइम निकाल के धीरे धीरे करके हम लोग जाएंगे, ताकि परमेश्वर का उस योजना को, परमेश्वर का उस प्रेम को, उस प्रेम का गहराई को क्या करें, हम एक एक समझना है। और हम देखते हैं कि सबसे पहले हम देखेंगे हम परमेश्वर का उस सृष्टि को हम क्या करें, सृष्टि का समय में परमेश्वर का मुझे और आपको सृष्टि करने के पीछे का उस मकसद को हमने, योजना को हमने क्या करना है, समझना है। उसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि आपको मालूम है उत्पत्ति एक का सृष्टि किधर लिखा, सृष्टि के बारे में किधर लिखा हुआ है, उत्पत्ति पहला अध्याय उसका छब्बीस पढ़िएगा। उत्पत्ति पहला अध्याय उसका छब्बीस।
फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएं।
हाँ, फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को स्वरूप के अनुसार हाँ अपनी समानता में बने। इतना काफी है। हम बाद में यह आयत को और भी देखेंगे। हम इधर देखते हैं कि परमेश्वर क्या बोलते हैं कि हम मनुष्य को क्या करें, अपने स्वरूप और समानता में मनुष्य को बनाए। ठीक है, ये आयत को हम आगे देखेंगे, लेकिन इस आयत को लेने के पहले बहुत सालों पहले जब, क्योंकि मालूम है बहुत बार भाई लोगों के साथ मेरा क्या भी होता था, टक्कर भी हो जाता था। एक बार हमारे इधर ही पढ़ने वाले एक स्टूडेंट थे, उन्होंने मेरे से थोड़ा सा बात विवाद कर रहे थे। तब उन्होंने बोल रहे थे कि आपको क्या मालूम है दीदी, परमेश्वर का वचन में देखते वक्त परमेश्वर ने आदम को पहले बनाया, इसके मतलब परमेश्वर का नज़र में आदम क्या है, कीमती है। ये जो हव्वा है वो सेकेंडरी है, इसलिए परमेश्वर बाद में किसको बनाया, कीमत भी कम है, इसलिए क्योंकि हम लोग कोई भी चीज़ को है ना सबसे पहले बनाए, सबसे अच्छा है ना, सबसे अच्छा चीज़ को पहले, फिर उसको बाद हम लोग सेकंड दूसरा पीस बना देते। उस समय मैंने थोड़ा कुछ उनके साथ थोड़ा जितना मेरे से उस समय होता था मैं थोड़ा सा बहस किया। उसके बाद फिर मैंने क्या, उस समय उनका मुंह को मैंने कैसे न कैसे चुप करा दिया। फिर उसके बाद मैं कमरे के अंदर आ गया। फिर मैंने अंदर ही बैठ के प्रभु से पूछने लग गया, प्रभु क्या सचमुच में वो, क्योंकि शैतान हमको मालूम है हव्वा के पास भी क्या आ गया, देख चिंता डालकर चले गया। शैतान भी मेरा मन में वही बार बार बात करने लग गया, आप तो परमेश्वर का नज़र में क्या है, कम कीमत वाले हैं, इसलिए प्रभु आपको बाद में, हम आप बहन लोग को बाद में बनाए। मैं अंदर बैठ के जब कमरे में जब अकेले थे प्रभु के चरणों में बैठ के मैं बात मन ही मन में, किसी को बोली नहीं, मन में प्रभु से पूछ रहे, प्रभु क्या सचमुच में ऐसे है? तब प्रभु ने मेरे से बोला, जाकर उस भाई से बोल, अगर ऐसा है तो परमेश्वर ने आदम के पहले किसको बनाया था? बंदरों को बनाया। ऐसे तो आदम से ज़्यादा कीमती कौन है? बंदर है, है ना, बंदर मुख्य है और वो ज़्यादा परमेश्वर से, परमेश्वर का अच्छा लगा। आदम से पहले किसको बना ले? बंदर को बना ले, क्योंकि बंदर अच्छा था, उसके बाद ही तो आदम को बना। तब मैंने जाकर वो भाई को बोला, देखो भैया परमेश्वर ने मेरे से बोला है कि आपसे ऐसे पूछने। तब वो भाई भी चुप रहे, कुछ नहीं बोले ना। परमेश्वर ने मुझे दिले दिया। देखिए हम इस वचन को देखते हैं, कभी भी ये ना सोचना है कि परमेश्वर ने आदम को पहले इसलिए बनाया ताकि हव्वा कम कीमत के है, कम, परमेश्वर इसलिए बाद में बनाए। हमको मालूम है कि परमेश्वर जो कुछ भी करते हैं अपने सर्व ज्ञान में धीरे धीरे इंसान को समझाने के लिए करते हैं। इसलिए आपको मालूम है पहला आदम को परमेश्वर ने बनाते वक्त परमेश्वर का मन में योजना में कौन भी है, आखिरी आदम भी आना है नहीं आना है, वो बात को मन में वो बहुत बड़ा मिस्ट्री या भेद, वो बड़ा भेद परमेश्वर उसके अंदर, वो जो आदम का जो सृष्टि के अंदर परमेश्वर एक बहुत बड़ा भेद को क्या करके रखा हुआ था, छिपा के रखने के कारण परमेश्वर सबसे पहले किसको बनाया?
आदम को बनाया, बाद में वही आदम से किसको ले लिया? हव्वा को निकाल दिया। देखना अच्छी तरह, परमेश्वर चाहिए तो क्या करना है, आदम अकेला काफी था, लेकिन परमेश्वर दोनों चाहे तो दोनों आदम और हव्वा दोनों को इकट्ठा भी बना सकते थे। जैसे आदम को बनाते उस समय किसको भी बना सकते थे, हव्वा को भी बना सकते थे, लेकिन परमेश्वर ऐसे नहीं किया। पहले आदम को बना दिया, फिर बाद में किसको निकाल दिया? आदम के अंदर से किसको निकाल दिया? हव्वा को निकाल दिया। ऐसे क्यों किया है? बाद में आखिरी आदम प्रभु यीशु मसीह के अंदर से किसको निकालना है? कलीसिया को निकालना है। वो दोनों एक देह है। वो सब बातें हम लोग बाद में आने वाले दिनों में प्रभु का मर्जी है तो देखेंगे उस गहराई क्या है, परमेश्वर ने क्यों ऐसे कर रहा है। अगर दोनों को अलग बना देते, आदम और हव्वा दोनों को अलग बना देते, दोनों में क्या नहीं आना था, वो यूनिटी या वो जो, वो जो एकता नहीं आना था, दोनों अलग अलग रहना था। लेकिन आदम के अंदर से परमेश्वर हव्वा को निकालने के कारण आदम भी देखकर किसको, हव्वा को देखकर क्या बोल रहे हैं, ये मेरे हड्डियों में से हड्डी और मांस में से मांस है। एकदम से क्या हो गया, परमेश्वर कुछ बोलने का जरूरत ही नहीं पड़ा, दोनों के अंदर वो एकता आ गया। वैसे हम मसीह में से हमें ये जो आज नया जीवन मिला है, हम जो कलीसिया के भाग है, हमें मालूम है मेरा कोई काम के कारण, मेरा एक खूबी के कारण नहीं है, किसने मुझे बनाया है, ये जो इसका लायक प्रभु यीशु बना के कारण, बनाने के कारण मेरे अंदर प्रभु के लिए वो प्रेम क्या है, हमेशा बना रहता है। मुझे मालूम है आज मैं जो कुछ भी हूँ वो किसके कारण ही है, प्रभु का। मुझे अपना न, वो जो बोस्ट करने के लिए या मुझे अपना बढ़ावा देने के लिए, बढ़ावा बोलने के लिए मेरे अंदर क्या नहीं है, कोई खूबियाँ है ही नहीं। जो कुछ भी है सिर्फ परमेश्वर का दया कृपा केवल ही है, ठीक है ना। इसलिए हम देखते हैं कि परमेश्वर ने किसको बना दिया, आदम को सबसे पहले बना दिया और उसके बाद उसमें से किसको निकाल दिया, हव्वा को निकाल दिया। और इधर लिखा हम हव्वा का निकालने का वो विषय में देखे, आपको मालूम है बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आज किसी से भी आप बात करें, खास करके भाई लोग क्या बोलते हैं, हे परमेश्वर आपने अगर हव्वा को नहीं निकाला होता तो ये सिरदर्दी ही होना ना। आप लोग सुना होगा ना, आप लोग भी सुने होंगे है ना, बहुत बार ऐसे बोलते हैं आदम हव्वा किधर ही रहना था, हव्वा के अंदर ही रहते तो कितना अच्छा था। लेकिन मैं एक बात आपको बोलती हूँ, अगर हव्वा को नहीं निकाला होता, इतने हजारों साल के बाद आज भी आदम कैसे ही रहना था, अकेले ही बेचारा घूमते रहना था, है ना। वो कि आज हम भी नहीं होना था, अकेले कोई साथ में होना ही नहीं था, अकेले बैठ के एदन बगीचा में घूमते रहना, साथ में किसके साथ होना था, शेर वो सबके साथ घूमता रहना। और दूसरी बात मैंने देखा है कि सब लोग यही है ना, हव्वा को क्या है, बहुत गाली देते हैं, बोले कि ठीक है हवा ऐसा हवा के कारण ऐसे है, आप लोग कोई भी है ना, कोई भी ऐसा प्रचार नहीं हो जिसमें हम लोग किसके क्या नहीं करते हैं, हवा के ऊपर डंडा नहीं पीटते हैं। और आपको मालूम है जितना मैं, मैं भी बहुत बार ध्यान देती हूँ, एक अगर सौ हजार में से अगर नौ सौ निन्यानबे व्यक्ति हवा को डंडा देते तो उसमें से एक व्यक्ति होगा जो शैतान को बोलता है कि हाँ प्रभु हवा का मतलब आपने हवा को ग-, सृष्टि करके गलती किया करके सब लोग बोलेंगे, लेकिन कोई भी व्यक्ति ये नहीं बोलते प्रभु आपने शैतान को गलती करके बना के गलती किया करके, कोई नहीं बोलते। शैतान को सब लोग प्यार करते लेकिन किसको प्यार नहीं करेंगे? ठीक है, हवा के बोलते हैं हवा के कारण क्या सारा विनाश आ गया, जबकि कौन आना चाहिए, कौन, कौन है पीछे का शैतान को कोई क्या नहीं करते, ध्यान ही नहीं देते, ठीक है ना। अभी हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर ने जब बनाया है, इधर लिखा है कि परमेश्वर क्या कर दिया है, पढ़िएगा उस-, उसका आगे बढ़े, परमेश्वर क्या बोल रहा है, आ, उसका अठारह, अट्ठाईस पढ़िएगा, 28, उसमें क्या लिखा हुआ है?
और परमेश्वर ने उनको आशीष दी।
हाँ, इधर लिखा है कि परमेश्वर ने उनको क्या किया है, आशीष दिया है।
आशीष।
किनको? उधर सिंगुलर है या प्लूरल है, बहुवचन दिया हुआ है, उधर क्या दिया है उनको, है ना, ऐसे लिखा ना, बहुवचन दिया है, मतलब परमेश्वर दोनों को बना के दोनों को क्या किया है, आशीष दिया। अच्छी तरह हम ध्यान रखना है कि उसका 27 आप पढ़िएगा, उसका 27 में क्या लिखा हुआ है।
तब परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार उत्पन्न किया, अपने ही स्वरूप के अनुसार
हाँ, आप अपने ही स्वरूप के अनुसार
परमेश्वर ने उसको उत्पन्न किया, नर और नारी करके उसने मनुष्यों की सृष्टि की।
उसको उत्पन्न किया। ऐसा है तो हम इधर बैठे हुए हमारे अंदर एक आज एक तसल्ली पाना है कि वचन बताते हैं कि परमेश्वर नर और नारी दोनों को अपना क्या किया है, इधर लिखा है अपना स्वरूप के अनुसार दोनों को क्या किया है। मुझे क्या नहीं किया परमेश्वर, कम लेवल में सृष्टि नहीं किया है। परमेश्वर आदम और हवा को बनाने के पहले किसको बनाए थे? जानवरों को, सारा पे, पेड़ पौधों को, चिड़ियाओं को, सबको परमेश्वर ने बनाया। लेकिन किसी चीज़ को परमेश्वर क्या नहीं किया है, अपने स्वरूप और समानता में नहीं बनाया। लेकिन इधर परमेश्वर का वचन स्पष्ट बताते हैं कि परमेश्वर नर और नारी दोनों को परमेश्वर अपने स्वरूप और समानता में क्या किया है, सृष्टि किया। ऐसे है तो मुझे आपको क्या आपको भरोसा है यह वचन सच्चा है?
भरोसा है? अगर ऐसे तो आज आप ये दिलेरी से जाना है कि आपको ये मालूम होना है सचमुच में परमेश्वर ने जब मुझे सृष्टि किया है, परमेश्वर मुझे अपना ही स्वरूप और समानता में मुझे क्या किया है? सृष्टि किया है। और क्यों सृष्टि किया है? अपने स्वरूप और समानता में क्यों सृष्टि किया? पढ़िएगा कोलोसी पहला अध्याय उसका सोलह सत्रह पढ़िएगा। कोलोसी पहला अध्याय उसका सोलह और सत्रह। कोलोसी पहला अध्याय उसका सोलह और सत्रह पढ़िएगा।
क्योंकि उसी में सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई,
उसी में सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई,
स्वर्ग की हो अथवा पृथ्वी की,
स्वर्ग की हो या पृथ्वी की,
देखी या अनदेखी, क्या सिंहासन, क्या प्रभुताएं, क्या प्रधानताएं, क्या अधिकार, सारी वस्तुएं
देखी या अनदेखी, हाँ सिंहासन, हाँ हाँ सारी वस्तुएं उसी के द्वारा उसी के लिए, हाँ अच्छी तरह ध्यान इधर लिखा है, परमेश्वर का वचन स्पष्ट तरीके से बोलते हैं कि उसी के द्वारा उसी के लिए क्या किया है।
उसी के द्वारा और उसी के लिए सृजी गई हैं।
ऐसा है तो मुझे भी परमेश्वर किसके लिए सृष्टि किया है? अपने लिए सृष्टि किया। समझ में आ रहा है ना? हम बहुत बार क्या सोचते हैं, हमें परमेश्वर किसके लिए बनाया है? बहुत बार हम क्या कहते हैं, परमेश्वर आदम का हेल्पमीट के तौर पर, सहायता के लिए परमेश्वर ने क्या किया है, हव्वा का बनाया। इसलिए हमारा मन में हमेशा यही रहता है कि मुझे परमेश्वर किसके लिए ही बनाया है, आदम के लिए ही बनाया है। लेकिन इधर हम ध्यान रखते, इधर परमेश्वर का वचन स्पष्ट रीति से बता दे कि परमेश्वर मुझे अपने लिए क्या किया है, सृष्टि किया है। पढ़िएगा उसके साथ में रोमी ग्यारह का छत्तीस पढ़िएगा। रोमी, रोमियो की पत्री ग्यारह अध्याय उसका छत्तीस पढ़िएगा।
क्योंकि उसी की ओर से और उसी के द्वारा और उसी के लिए सब कुछ है।
उसी की ओर से, उसी के द्वारा, उसी के लिए सब कुछ है। क्या ऐसे तो आपको विश्वास है आप प्रभु के लिए है? क्या परमेश्वर ने आपको बनाया वो विश्वास है आपको? बहुत बार हम क्या करते हैं, ये बात को ना जानने का हम सोचते हैं कि हाँ ठीक है, मेरा जन्म तो लिए हुआ है, कैसे ना कैसे क्या है, बस जिंदगी बिताना है, मर मिट के जाना है। लेकिन अच्छी तरह ध्यान रखना है कि अगर ये, ये बात आपका मन में अगर बैठ गया, परमेश्वर ने मुझे अपने लिए बनाया है, अगर ये बात अगर सचमुच में आपके अंदर बैठेगा तो फिर आपके अंदर एक इच्छा आएगा, एक भूख आएगा कि परमेश्वर आपने मुझे किसके लिए बनाया? आप अपने लिए तो बनाए तो कुछ ना कुछ तो परमेश्वर का योजना होगा ना। वो योजना को ढूंढने के लिए हमारे अंदर क्या आएगा? एक भूख और प्यास आएगा। नहीं तो हम अपने में क्या रहेंगे, बस चुपचाप आराम से बैठे रहेंगे, खाना पीना सोना। लेकिन हम अच्छी तरह ध्यान रखना है, हम इस पृथ्वी के इस छोटी सी जीवन के साथ हम अपने आप को क्या कर देते, सीमित कर देते। आपको मालूम है जब परमेश्वर ने आदम और हव्वा को दोनों को, मनुष्य को जब बनाया, मनुष्य के अंदर परमेश्वर ने क्या डाला था? एक प्राण, एक बाहर का शरीर के अंदर परमेश्वर ने क्या डाला?
क्या डाला? प्राण और आत्मा डाला है ना। आत्म, प्राण और आत्मा का खूबी क्या है? वो कभी क्या नहीं होता है, कदम नहीं होता है। शुरुआत तो है लेकिन वो कभी क्या नहीं होता है, कदम नहीं। वो अनंत काल के लिए, हमेशा हमेशा के लिए। मतलब परमेश्वर ने मुझे और आपको उस इटर्नल पर्पस के लिए, या कभी कदम ना होने, एक अनंत काल का एक योजना के लिए मुझे और आपको परमेश्वर ने क्या किया है, बनाया है। मतलब हमारा जीवन इस पृथ्वी में अकेले सीमित नहीं है। बहुत बार हम अपने जीवन को किसके अंदर ही देखते हैं, जैसे एक छोटा डड्डू रहता है ना, डड्डू मालूम है ना, मेंढक। मेंढक किसके अंदर है? कुएं के अंदर है। वो सोचते हैं कि बस मेरा दुनिया यही है। हम भी कौन सा बातों में ही ध्यान देते हैं, हमारे इस छोटा पृथ्वी का छोटा जिंदगी में चालीस या पचास या साठ साल या अस्सी साल का जीवन को देखकर हम बोलते हैं, हो प्रभु ने मुझे क्यों बनाया। लेकिन आज हमने प्रार्थना यही करना, प्रभु मेरे आंखों को जरा खोल दे ताकि मैं अपना जो मतलब से, योजना से आपने मुझे सृष्टि किया है, उस योजना को मैं समझ सकूं। मेरा आंखों खोल दे ताकि मैं उस अनंत काल का उस जीवन को मैं क्या करूं, देख सकूं। हम अच्छी तरह ध्यान रखना, इस पृथ्वी का हमारा जो जीवन है, छोटा सा जो जीवन परमेश्वर ने हमें दिया है, वो किसके लिए है? हमें सिर्फ उस अनंत काल के लिए क्या करने के लिए, तैयार करने के लिए। हमारा असली जिंदगी अभी शुरू होना है, अभी तक क्या नहीं हुआ, हमारा जिंदगी क्या नहीं हुआ है, शुरू हुआ ही नहीं है। मृत्यु के बाद ही हमारा असली जिंदगी क्या होने वाला है, शुरू होने वाला है। परमेश्वर का असली होने, इसलिए वचन में लिखा है कि नई आकाश और नई पृथ्वी में हम किसके साथ रहेंगे? परमेश्वर का असली योजना उधर उधर अभी शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। इसलिए उसके लिए मैं और आप अगर तैयार होना है तो हमारा तैयारी किधर ही शुरू होना है, इस पृथ्वी में, इस जिंदगी में रहते वक्त ही मैंने क्या करना, अपना तैयारी को पूरा करना है। उस परमेश्वर का बातों को समझेंगे तो ही मेरा तैयारी होगा। इसलिए हम देखते हैं कि इधर परमेश्वर हम बनाते वक्त क्या बनाया है, परमेश्वर ने मुझे अपना स्वरूप और समानता में बनाया। मुझे आदम की जैसा ही परमेश्वर ने क्या किया है, बनाया है। जब मुझे परमेश्वर ने अपने सम, समानता में और स्वरूप में बनाया है, इधर एक और बात है, हम आगे उस बात में आ जाएंगे। ऐसे है तो मैं काला है, पीला है, अगर खूबसूरती कम है तो मुझे अपना खूबसूरती बढ़ाने के लिए क्या नहीं करना, कोई कोशिश नहीं करना। जितना बहन लोगों ने, खास करके हम दुनिया भर देखेंगे तो आ, भाई लोगों में सौ में से अगर पांच भाई लोग अपना खूबसूरती बढ़ाने के लिए अगर कोशिश करते हैं तो पचानवे प्रतिशत कौन ही होता है, बहन लोग होते हैं। क्यों होते हैं ना, आप लोग देखा होगा ना, आज भी देखें तो ये ब्यूटी प्रोडक्ट्स भी जो आते हैं, जो खूबसूरती बढ़ाने के जो चीज़ आते हैं, भाई लोगों का कम आता है। सौ क्रीम अगर बहन लोग के होते तो एक क्रीम किसके लिए हो जाते हैं, भाई। क्यों? क्योंकि क्योंकि ये जो बनाने वाले को भी मालूम है बहन लोगों के अंदर ही अंदर क्या है, एक ईगो वो बना है कि मैं क्या हूँ, मैं नीच हूँ, मैं कोई काम का नहीं है। लेकिन आज हमने जो सचमुच में जिनका आंख खुली है ना, वो उसको मालूम है कि परमेश्वर ने मुझे क्या किया है, अपना स्वरूप और समानता में बनाया है, तो मुझे ये बाहर का खूबसूरती में क्या नहीं करना, ज़्यादा ध्यान नहीं देना। हम बाद में देखेंगे असली एक व्यक्ति का, परमेश्वर का संतान का खूबसूरती क्या है, क्या होना है, वो सब प्रभु का मजे हम आगे आने वाले दिनों में देखेंगे। लेकिन आज हम देखने कि परमेश्वर ने जब अपना स्वरूप और समानता में बनाया, मैं चाहे काली भी हो, चाहे मैं नीली भी हो, चाहे मुझे बाल नहीं है, मुझे उसका कोई क्या नहीं है, टेंशन ही नहीं होना है। मुझे एक बात में मुझे तसल्ली होना है कि परमेश्वर मुझे प्रेम करता है, परमेश्वर मुझे अपना योजना के लिए बनाए, तो मेरा वो लक्ष्य भी क्या होना है, मुझे कैसे न कैसे उस परमेश्वर का योजना को पहचान कर मुझे लक्ष्य तक क्या होना है, पहचानना है। इस नाश होने वाला, मर मिटने वाला ये जो शरीर का खूबसूरती के पीछे मैं अभी ज़्यादा क्या नहीं करेंगे, मेहनत नहीं करेंगे। मेहनत किसके लिए करना है? मेरा अंदर परमेश्वर ने क्या डाला है, एक प्राण और आत्मा डाला है, जो कभी क्या नहीं होने वाला है, कदम नहीं होना है। मुझे उसके पीछे क्या करना है, मेहनत करना है। ऐसा अगर हम सचमुच में अगर हम हम मन में वो दृढ़ता के साथ अगर आगे बढ़ेंगे तो मैं आपको बताती हूँ, आपके अंदर ये भूख और प्यास है, कैसे न कैसे मुझे वचन सीखना है, प्रार्थना करना है, ताकि मेरा अंदर का खूबसूरती क्या होना है, कैसे न कैसे बाहर का शरीर ये मिट्टी में मिलने के पहले मेरा अंदर का आत्मा और प्राण क्या होना है, परमेश्वर का उस मर्जी के अनुसार बढ़कर मुझे क्या होना है, उस खूबसूरती को मुझे क्या करना, पाना है, ताकि मैं परमेश्वर के सम्मुख जब खड़े होते वक्त, परमेश्वर मुझे देखते वक्त क्या होना है, परमेश्वर का मन में ये तसल्ली होना, मैंने उनको सृष्टि करके इस पृथ्वी में भेजा है, सचमुच में ये मेरा प्यार को पहचान कर, मेरा लक्ष्य को पहचान कर इसने क्या किया है, बढ़कर आया है। नहीं तो हमें बना के परमेश्वर पछताएंगे, है ना। परमेश्वर बोलेंगे इनको बनाने की जगह मैं और किसी को बनाया होता तो कितना अच्छा था। ऐसे बोलने के लिए क्या नहीं होना। आपको मालूम है यूदा के बारे में परमेश्वर क्या बोलता था, प्रभु यीशु मसीह ने क्या बोला है यूदा के बारे में? बोला कि अगर तू जन्म ही ना लेता तो अच्छा है। ऐसा ना हो कि जब हमारा मौत का बिस्तर में हम वो आवाज़ को सुनने के लिए नहीं होना, हम वो आवाज़ सुनने ना पाए। परमेश्वर ये ना बोले कि तू जन्म ही ना लेता तो अच्छा, एक ज़िंदगी मैंने आपको दिया, लेकिन तुमने मेरे प्यार को क्या नहीं किया, समझा ही नहीं है। इसलिए हमने क्या प्रार्थना करनी है, प्रभु आपने मेरे आंखों को क्या कर दे। हम अच्छी तरह ध्यान, परमेश्वर मुझे भाइयों का कुछ, बहुत बार बहनों का मन में क्या, बहन लोग खास करके बाहर का ये खूबसूरती के पीछे ज़्यादा मेहनत क्यों करते हैं, उनका मन ही मन में एक भावना है कि परमेश्वर ने मुझे भाई लोगों का इच्छा का पूर्ति के लिए बनाया है। इसलिए हम कैसे ना कैसे क्या करते हैं, बाहर खूबसूरत बना के भाई लोग मेरे से मैं ज़्यादा आकर्षित होना है, है ना। वो मन से के साथ कहते हैं हम किसके पीछे मेहनत करते हैं, ये बाहर का शरीर के ऊपर मेहनत करते हैं। लेकिन ध्यान रखना, परमेश्वर मुझे भाइयों के लिए नहीं बनाया, मुझे किसके लिए बनाया है? मुझे परमेश्वर अपना, अपने लिए, अपना योजना के लिए परमेश्वर ने बनाया। इन दिनों में हम देखेंगे परमेश्वर कैसे अपने इधर लिखा है कि परमेश्वर का योजना में परमेश्वर पुराना नियम में भी नया नियम में भी आज भी अपना योजना में समय समय पर किसको इस्तेमाल किया है, किसको इस्तेमाल किया है? परमेश्वर की योजना है। इस पृथ्वी के लिए कि नाश होने वाली इस पृथ्वी में भी परमेश्वर तैयारी का योजना रखा है। आनंद काल में भी योजना है। आनंद काल का योजना हमें पूरा नहीं मालूम है उधर क्या होने वाला है, लेकिन इस पृथ्वी में भी हम देखते वक्त प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी में आ, आकर हमें क्या बताया है, परमेश्वर का स्वभाव सब बता के दे दिया ना। उसके बाद हम देखते हैं कलीसिया का भी हम मालूम है, ये सब होते वक्त भी ये परमेश्वर जो पाप मनुष्य का गिरने का समय से लेकर अभी तक में परमेश्वर धीरे धीरे करके जो अपना योजना बना के ला रहे हैं, वो योजनाओं में समय समय पर परमेश्वर किसको भी इस्तेमाल किया है, भाइयों को भी बहनों को भी बराबर परमेश्वर इस्तेमाल करते हैं। आज भी दुनिया में भी प्रभु का बहुत बड़ा भेद जो कलीसिया है, उस कलीसिया में भी परमेश्वर किसको इस्तेमाल कर रहा है, भाई लोग माने या ना माने, आज भी परमेश्वर किसको अपना हाथ में ले रहा है, अपना पवित्र हाथों में किसको भी। हम जो निर्बल है, जिसके अंदर कोई खूबियां बोलने के लिए है ही नहीं, हम परमेश्वर क्या कर रहे हैं, अपना हाथ में ले रहे हैं। अगर परमेश्वर हमें अगर हाथ में लेना है, अगर परमेश्वर को उस योजना के लिए हम अपने आप को तैयार करना है, तो आज इस भरोसा आपके अंदर होना है कि परमेश्वर मुझे किसके लिए बनाया है, अपने लिए बना। इसलिए परमेश्वर अपना स्वरूप और समानता में, देखना आदम का स्वरूप और समानता में मुझे नहीं बनाया। अगर आदम के लिए होता तो किसके लिए, किसका स्वरूप में बनाना था, आदम के स्वरूप में। लेकिन परमेश्वर मुझे भी कैसे बनाया है, अपने ही स्वरूप और समान। क्यों? क्योंकि परमेश्वर मुझे क्या करता है, प्रेम करता है। परमेश्वर मुझे अपने लिए बना, अपने योजना के लिए बना। आइए हम अपने आंखों को बंद करें, प्रार्थना करें। हम ये भरोसा में हालेलुया आगे बढ़ेंगे, प्रभु ने मुझे प्रेम करता है, मुझे उस प्रभु पर भरोसा रखना है। हालेलुया। प्रार्थना।